नमस्कार मैं हूं परमोद और आप देखना सुरू कर चुके हैं दिसाडकनामा.com इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है हरियाना के सिर्षा से जहां पे पिछले छे दिनों से लगु सची वाले के बाहर जो पका मोर्चा चल रहा था पांच किसानों की रिहाई को लेकर के तो उ हुआ है कोट जेल से जो किसान है वह बाहर आ चुके हैं and आपको तस्वीर की दिखा रहे है कि किसान नेता बल्देव सिंग हैं और जो पांचो यूआ हैं वो बेटे हैं और आप मीडिया को ब्रीफ करके तो इस तरह से किसान पंचायत हुई और किसान पंचायत के बाद क्योंकि डिप्टी स्पिकर अनवीर सिंग गंगवा की गाड़ी पर 11 जुलाई रवीवार को जो हमला हुआ था उनके गाड़ी के तमाम जो सीशे हैं वो तोड़ दिये गए थे हर्याना पुलिस ने उसी मामले को लेकर के सो से अधिक किसानों के खिलाब राजद्रो का केस है वो दर्ज किया गया था और उसी राजद्रो के केस के मामले में पांच किसानों को गिर्फतार किया गया था और उन पांचों किसानों की रिहाई को लेकर के सिर्सा में किसान स्टेटिय में जहां पर राकेश टिकैट सही तमाम जो नेता है वो यहां पर पहुंचे थे और उन्हों ने जो है S.P. कारेले के घिराव का अल्टीमेटम दिया था घिराव का एलान किया था अलांकि घिराव नहीं हो पाया क्योंकि भारी पुलिस्फवल है वो तैनात था और किसानों को लगुसची वाले के बहार Salo. बल्देव सिस्टि सिर्शा है वो अंसन पर बैठ गेते उनका यह कहना है कि जब तक किसानों की रहाई नहीं हो जाती तब तक वो अपने शरीर के अंदर कोई भी अंका दाना है वो नहीं लेंगे तो उसको लेकर के आज पांचमा दिन था लगाता और उनकी तबीत है वो बिगडती जा रही थी संक्रमन है वो बढ़ता जा रहा था उनके सरीर में जो आज पांचों किसानों की रिहाई हो चुकी है किसान नेताओं सब्सक्राइब पहुंचे जहां पर किसानों ने उनका जोरदार स्वागत किया यह उनसे चर्चा करते हैं वो क्या कहते हैं कि दहुंदे हैं कि टें लोग अभे लोगां दिक और पाल ऑनने लोगे तो यह तो कहरें लोगे पाली रही होतनी शुक कर्चता lider जेल में परचे पाए ना ने ने अपने आप ते फगर मसूस उंदाजी की आप दे हतकानी लड़ाई लड़के इते जेल चाहें किसान किसान शांत में विरोध कर रहे थे और कुछ अचानक से बीजेपी के बेजे हुए कुछ शरार्ती लोग आए उन्होंने पत्थर बाजी की और हमारे उन्होंने हमारे अंदौलन को बदनाम करने के लिए सब कुछ किया निका सेंग जी पेंट फगू जी आप रहा हुए क्या क्या रहा है असी पहले तो सारे जिन्ने भी जते बंदिया है प्या वहरे आना सारे अंदर ता नयाबाद कर दें फेर जी सानू अपना जो अपना रसन लड़ रहे हैं वोदे बिचसी आये सी सानू पांजाद मान चक् सानू उस जालती बड़ी खुशी हुए के सानू जेल दे लाके सिठा गया तो आढ़ दूते कोई होरा खुशी नए सानू झेकाल तो सानू कोई भी खूब तो सानू कोई तो नि बार बार आ पया दा जारी रहा के जितके हटांगे जितनों बास्टें बैठे है मेरा नाम जी साहीब सेंग को मन ख्यार परतों जी साहिब सेंग को मन खैर पर तो जी जित्तां के जरूर जारी जांग रखे हो ब्यासी पिछी अटनाडे नहींगे होनचे पैर अग्गे नू चोकी लिया है ते ए तिन्यों काले कनून वापस करा के ही करनू मुडांगे ये जेला जूला दा डर होन साठे दिना चो निकल चुके है की करनगे जेला ठाने लोक का दे हड़वाद दे जाने खकाली जो लाड़ते लोग जेला तो नहीं डरते लोग जी वो की थी मेरे एकजाम थे मैं बी ए ए इसेकंड इयर का स्टूडब्ट हूँ जेस डी कॉलेज का वो मेरे एकजाम थे तो वो कोट ने रिजेक्ट कर दी थी तो मैं बाद में कौट में अपील कर लूँगा कि मेरे को दुवारा पेपर देने के नुमती दे आज बड़ी जीत हुई है किसानों की किसानों का संगर्श जो चल रहा था छे दिन से और पांच दिन से बलदेव सिंग जी सिर्शा अमरोन अंसन पर बैठे थे उनके जज़बे की जीत हुई है जो तमाम किसान यहां लगातार छे दिन से आ रहे थे दिन रात यहां पर बैठ किसानों की जीत है शुंक्त मोर्चे की जीत है देश के तमाम उन किसानों की जीत है जो संगर्ष के अंदर पिछले नो महने से लगे हुए हैं यह सरकार जो बार बार किसानों को जब जब पकड़ा है नोंने तब तब इस सरकार को मुझ की खानी पड़ी है और हर बार किसानों के आगे सरकार को जुकना पड़ा है तो अब भी सरकार को जुकना पड़ा यां सिर्शा के अंदर भी और पूरे देश के किसानों के संगर्स की ये जीत है और जो सरकार ये बार बार ब्यान दे रहे थे ये कि हम किसी भी केमत के उपर है इनको छोड़ेंगे ने इतनी संगीन देश दुरोई की और देश दुरोई की दारा लगने के बाद में साल डेट साल कहते हैं कि जमानत नहीं होती आज इसी सरकार को किसानों के आगे जुगना पड़ा और बिना किसी सर्थ हमारे सातियों को इनको रहा करना पड़ा है तो यह बहुत बड़ी जीत है किसानों की और किसान अंदोलन की अब आगे कि जो कॉल दी गई थी हमारी 23 तारीकों कल बजार बंद की और 24 तारीकों रणवीर गंगोवा का घर गहरने की तो वो कॉल हम वापस लेते हैं और हमारी अभी मीटिंग होगी और मीटिंग के अंदर फिर आगे फैसली किये जाएंगे अभी संसद साथि है वहां साती जाएंगे 200 किसान हमारे रोज जाते है अज पहला दिन है और जब तक मानसुन सतर चलेगा तब तक हम संस द कूँछ करें तो लगातार हमारीं अ बने इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेर जुरू कर दिए क्योंकि बलदेव सिंग सिर्सा नहीं कहा है कि उनकी रिहाई को लेकरके उनका आंसन था जो रिहाई होने के बाद उनका आंसन है वो खत्म हो जाएगा और यह जो मोर्चा है वो भी हटा लिया जाएगा हल सिर्सा में पहुंच रहे हैं जगजीत सिंग दलेवाल और कुलवंत सिंग संदू वो पहुंच रहे हैं उनसे राय मुश्रवा करने के बाद जो है अगामी जो इस पूरे मामले को लेकर के रन निती है वो तैक ही जाएगी तो इस वीडियो का आप ज़्यादा से ज़्याद